सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 13 जो कि क्लास सेवन्थ के स्टूडेंट्स के लिए ही है, यह ली गई है विज्ञान विषय से। और इसमें हम जिस विषय को समझेंगे वह है मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति। यानी जैसा कि हम जानते हैं, मृदा के लगातार इस्तेमाल से उसमें पोषक तत्वों की कमी होती रहती है। आखिर इस कमी को कैसे पूरा किया जा सकता है या उन पोषक तत्वों की पुनः पूर्ति किस प्रकार की जाए, यही हम आज की वर्कशीट में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। राधिका जब अपने निकट के खेत में भ्रमण कर रही थी, तब उसने देखा कि किसान खेतों में खाद फैला रहे हैं। उसने बगीचे में भी माली को ऐसा ही करते हुए देखा, जहां वे लॉन और गमलों में खाद का उपयोग कर रहे थे। वह सोच में पड़ गई कि वे ऐसा क्यों कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि वे ऐसा क्यों कर रहे थे? वे ऐसा मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति करने के लिए कर रहे थे। आखिर मृदा में इन पोषक तत्वों की पुनः पूर्ति किस प्रकार की जा सकती है, वो अब हम समझते हैं। उसके लिए या तो उसमें उर्वरक मिलाया जाता है या खाद मिलाई जाती है। ये उर्वरक और खाद क्या हैं, चलिए देखते हैं। तो उर्वरक रासायनिक पदार्थ हैं जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। और इसी तरह जो खाद होती है ना, खाद जैविक पदार्थ होते हैं जो पौधों के अवशेष और पशुओं के गोबर से प्राप्त होते हैं तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। यानी खाद तो एक प्राकृतिक पदार्थ की तरह होता है, जबकि उर्वरक रासायनिक पदार्थ होते हैं। तो अब आप समझे कि इन दोनों के ही मिलाने से मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति होती है। पादप यानी कि पौधे अपनी वृद्धि और अच्छे स्वा-, स्वास्थ्य विकास के लिए, अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए और स्वस्थ विकास के लिए मृदा यानी मिट्टी से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करते रहते हैं। अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। तो ऐसे में उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे पादप पोषक होते हैं। मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता पड़ती है।
पौधों को सभी पादप पोषकों में से नाइट्रोजन की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, लेकिन पौधे या पादप इसे सीधे उपयोग नहीं कर सकते, इसलिए पादप नाइट्रोजन को विलय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं। और जैसा कि आपको याद है ना, हमने पिछली वर्कशीट्स में जाना था कि हवा में घुली हुई नाइट्रोजन को पौधे किस प्रकार अप्रत्यक्ष रूप से मिट्टी में मिल जाने पर ग्रहण करते हैं, जिससे उनका विकास बहुत अच्छा होता है। राइजोबियम नामक जीवाणु जो चना, मटर, मूंग और अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन ले सकते हैं और इसे विलय पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं। और अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती हैं। राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता है। फलीदार पौधे बैक्टीरिया को भोजन और आश्रय प्रदान करते हैं। यह ही सहजीवी संबंध कहलाता है। जैसा कि पिछली वर्कशीट में भी हमने समझा था ना कि जब दो जीव आपस में अपना आश्रय और भोजन साझा करते हैं, शेयर करते हैं, तो इसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। और इसीलिए आज भी हम इसका एक उदाहरण ये पढ़ रहे हैं कि जैसे राइजोबियम नाम का जो जीवाणु है वो अपना भोजन स्वयं तो नहीं बना सकता, इसलिए जो फलीदार पौधे होते हैं वो इस बैक्टीरिया को भोजन और आश्रय प्रदान करते हैं। यह ही सहजीवी संबंध कहलाता है। तो सहजीवी संबंध क्या हुआ? दो जीवों का मध्य संबंध, दो जीवों के मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, या ये कह दें कि दोनों एक दूसरे पर आश्रित भी होते हैं, तो इसको हम सहजीवी संबंध कहते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि उर्वरक और खाद के बीच एक अंतर लिखिए। तो वो एक अंतर है कि उर्वरक रासायनिक पदार्थ होते हैं जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। और खाद जैविक पदार्थ होते हैं जो पौधों के अवशेष और पशुओं के गोबर से प्राप्त होते हैं तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। फिर इसके बाद दूसरा प्रश्न है कि पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व कौन से हैं? फिलिंग द ब्लैंक्स भरना है हमें, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तीसरा प्रश्न है कि सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं? तो सहजीवी संबंध दो जीवों के मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं। फिर इसके बाद चौथा और अंतिम प्रश्न, पादपों को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता क्यों होती है? तो इसका उत्तर है कि उर्वरक एवं खाद कृषि में उपज बढ़ाने के लिए प्रयुक्त रसायन हैं जो पेड़ पौधों की वृद्धि में सहायता के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए पादपों को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता होती है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए।
और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत से पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो मास्क जरूर लगा के रखिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।